Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों, एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आज पढ़ाई से रिलेटेड टॉपिक की। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो तैयारी तो करते हैं, लेकिन उन्हें पढ़ाई कैसे करना है और किस तरह से एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है, इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। शुरू से लेकर लास्ट तक इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे। छोटी सी वीडियो होगी और दोस्तों कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका अगले वीडियो में या कमेंट बॉक्स में रिप्लाई ज़रूर करेंगे। दोस्तों, हम बात करेंगे आखिर पढ़ाई कैसे करें जिससे हम एग्ज़ाम को क्वालिफाई बहुत कम समय में कर लें। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं कि कोई वीडियो देखेंगे motivation से रिलेटेड और ऐसा लगेगा कि हम ही एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे और लगभग दो से तीन दिन तक, चार दिन तक अच्छे से वो लोग पढ़ाई करते हैं। उसके बाद फिर वही बहाने दुनिया भर के आ जाते हैं दिमाग में और अपना रूटीन सही नहीं कर पाते और पढ़ाई नहीं करते हैं। जिससे पहली बात ये दोस्तों जान लीजिए कि आपको यदि सरकारी नौकरी लेनी है तो उसी हिसाब से आपको सरकारी तरीके से पढ़ाई नहीं करनी है, क्योंकि आपको पता है सरकारी कामकाज किस तरह से होता है। लेकिन यदि आपको सरकारी नौकरी लेनी है तो आपको प्राइवेट वर्क की तरह काम करना पड़ेगा। आप मेरी बात समझ रहे होंगे मैं किस तरह से बात कर रहा हूँ। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आप अपनी पढ़ाई जो है डेली कंटिन्यू बेस पे करेंगे। मतलब आप भले ही 24 घंटे में से कितने घंटे पढ़ते हैं इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन कितना टॉपिक पढ़ते हैं ये सबसे बड़ी चीज़ है। सबसे बड़ी बात यही है कि आप कितना टॉपिक एक 24 घंटे में, एक दिन में आप कंप्लीट करते हैं, ये सबसे बड़ी चीज़ होती है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग जो तैयारी कर रहे हैं वो उसी तरह से तैयारी करते हैं। दोस्तों, वो अपनी पढ़ाई जो है, जो भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं अपनी जॉब के लिए या फिर किसी भी क्षेत्र में, आईएएस हुआ, पीसीएस हुआ या फिर एसएससी हुआ, बैंक हुआ, किसी भी क्षेत्र में जॉब के लिए तैयारी जो भी स्टूडेंट करते हैं, उनका एक टाइम टेबल होता है। तो सबसे पहली चीज़ आपको टाइम टेबल बनाना है कि हमें कब कब क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है। पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, आपको कभी भी लेट कर नहीं पढ़ना है। चाहे आप 10 मिनट ही पढ़िए, 15 मिनट ही पढ़िए, उसके लिए आपको टेबल और कुर्सी पे बैठकर पढ़ना है।
बहुत सारे स्टूडेंट यही गलती करते हैं कि पहले ले लेंगे बुक, उसके बाद बिस्तर पे लेट जाएंगे, पेट के बल बैठ जाएंगे या करवट बैठ जाएंगे, लेट जाएंगे, तो उसी तरह से पेज पलटेंगे और पढ़ते रहेंगे। इससे दोस्तों क्या होता है कि आप चीज़ें तो पढ़ रहे हैं लेकिन आपका दिमाग जो है कंसंट्रेट नहीं हो पाता है। आप सही चीज़ को आप अवॉइड कर रहे हैं और आपका माइंड कहीं और ही चल रहा है। आपको लगेगा कि हाँ दो पेज तीन पेज पढ़ लिए, आधे घंटे पढ़ लिए, एक घंटे पढ़ लिए, लेकिन कभी आप उसका एनालिसिस करेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि आपको बहुत सारी चीज़ें उसमें ढूंढने लगेंगे कि हम तो ये चीज़, इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, आप खुद ही नहीं बता पाएंगे। इसलिए सबसे अच्छा मैनर यही है कि आपको पढ़ने के लिए टेबल और कुर्सी पे बैठ के ही पढ़ें। आप कुर्सी पे बैठें और हो सके तो लैंप का, अब जो इलेक्ट्रिक लैंप होता है उसका व्यवस्था कर लें, क्योंकि उसका जो फोकस होता है ना वो बुक पे जब पड़ता है तो उससे आपकी आंख में जो है बहुत ही एक तरीके का समझ लीजिए स्मूथ फीलिंग होती है और आँख के लिए बहुत अच्छा होता है और सही से कंसंट्रेट करने में माइंड को अच्छा बेहद महसूस होता है। तो दो चीज़ हुई दोस्तों। पहला चीज़ टाइम टेबल, आपको एक टाइम टेबल पढ़ना है, चाहे जिस चीज़ की भी आप तैयारी करते हैं, मान लीजिए एसएससी की तैयारी करते हैं तो उसका पहले सिलेबस निकाल लीजिए कि सिलेबस में क्या है, उस सिलेबस के हिसाब से आप टाइम टेबल बनाइए। चाहे भले ही आप शुरुआत आज से कर रहे हैं, इससे कोई मतलब नहीं है, इसके पहले क्या किए हैं क्या नहीं, इसका कोई मतलब नहीं है। लेकिन जब भी आप शुरुआत कीजिए तो पहले सिलेबस डाउनलोड कीजिए, उसके बाद से टाइम टेबल बनाइए कि हमें किस सब्जेक्ट को कितना देना है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके मैथ्स वीक होते हैं, मैथ स्ट्रांग होते हैं, इंग्लिश वीक होती है या फिर जीएस वीक होती है। तो जो सब्जेक्ट आपका ज़्यादा वीक है उस पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करिए, और जो थोड़ा आपका लग रहा है कि हाँ स्ट्रांग है इसको कर ले जाएंगे तो उसको आप प्रैक्टिस करते रहिए और उसका प्रीवियस ईयर से लेकर चाहे जो भी उसके मॉडल मॉडल प्रैक्टिस टेस्ट आते हैं उसको सॉल्व करते रहिए, या फिर ऑनलाइन बहुत सारी व्यवस्थाएं होती चली जा रही हैं उसको आप टेस्ट देते रहिए। या फिर आपको एकदम नया स्टूडेंट है और इस, ये नहीं पता है कि आप क्या होता है कैसे होता है, तो उससे अच्छा पहले सिलेबस को ख़त्म करिए। पहली चीज़ टाइम टेबल ख़त्म कीजिए, बनाइए, और दूसरी चीज़ आप टेबल पे, चेयर पे बैठ कर टेबल पे पढ़िए। और तीसरी चीज़ दोस्तों, जिस रूम में पढ़ते हैं आप वो एकदम साफ़ सुथरी होनी चाहिए। इससे क्या होता है, वहाँ का जो माहौल क्रिएट होगा वो बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त होगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि टूटी फूटी किताब इधर उधर फेंकी हुई हैं, उसी में बहुत सारे गंदे कपड़े पड़े हुए हैं, ऐसा नहीं होता है। आप इतना स्वच्छ रखिए कि लगे कि हाँ हम बैठ जाएंगे दो घंटे तीन घंटे किसी टॉपिक को लेकर पढ़ेंगे तो मज़ा आ जाएगा, ख़त्म कर लेंगे। तो तीसरी चीज़ ये हो गई कि आप साफ़ सुथरे वातावरण में रहें, मतलब अपना जो रूम है, जिस रूम में आप स्टडी के लिए बनाए हैं उसको साफ़ सुथरा रखें।
चौथी बात दोस्तों, जो भी स्टूडेंट पढ़ते हैं तो वो लोग सोचते हैं कि हम दो घंटे लगातार पढ़ेंगे। ऐसा नहीं होता है। दिमाग जो है ना, वो किस बेस पे काम करता है ये आपको नहीं पता होगा, क्योंकि एक ही चीज़ आप जब पढ़ेंगे ना तो उससे आप उब जाएंगे और आपके दिमाग में जो है वो चीज़ को कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे और जो भी पढ़ेंगे आप भूलते चले जाएंगे। इसके लिए क्या है कि आप जब भी पढ़ें तो एक 40 मिनट, 40 से 45 मिनट तक का ही टाइम रखें, क्योंकि आप ये नहीं कि मतलब आप 45 मिनट पढ़ रहे हैं, वैसे आप कंटिन्यू पढ़ रहे हैं और टाइम ज़्यादा हो गया, एक घंटा हो गया तो कोई बात नहीं, लेकिन यदि 45 मिनट पढ़ने के बाद आप 10 या 15 मिनट का रेस्ट लेते हैं तो ये सबसे बेहतर होता है। ये एक समझ लीजिए कि वैज्ञानिक तरीका है पढ़ने का। आप कहीं पे भी इस चीज़ को खोजेंगे, लोगों से पूछेंगे जो भी एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं, चाहे छोटे लेवल के या बड़े लेवल के, वो तरीका, ये तरीका ज़रूर आपको बताएंगे। और इसके साथ ही दोस्तों सबसे बड़ी बात ये है कि आप जो कुछ भी पढ़ते हैं उसका रिवीजन जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप यदि रिवीजन नहीं करते हैं तो आपको चैलेंज के साथ कह सकता हूँ आप कभी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जितने भी स्टूडेंट एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं करते हैं, ऐसा नहीं है कि उनको क्वेश्चन आता नहीं है। एग्ज़ाम में दोस्तों उनको क्वेश्चन आता है, बशर्ते वो कन्फ्यूज़न में रहते हैं, क्योंकि एक बार पढ़ लेते हैं तो उन्हें लगता है कि हमें याद हो गया, लेकिन जब एग्ज़ाम में जाते हैं और ऑप्शन को देखते हैं तो वहाँ पे ए बी सी डी ऐसे करके आता है, तो उसमें किसी फिफ्टी फिफ्टी यदि करते हैं तो भी दो, दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ए होगा कि बी सही होगा। इसलिए यदि आप रिवीजन करते हैं तो आपको देखते ही देर होगा, आप तुरंत आप उसको आंसर को भरेंगे, टिक करेंगे। तो इसलिए रिवीजन जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आप कितना पढ़ते हैं ये कोई ज़रूरी नहीं है, उसको कितना आप अपने दिमाग में फीड कर रहे हैं हमेशा के लिए, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आपसे कहीं भी कोई भी कोई सवाल करेगा तो आप फटाक से उसका आंसर दे देंगे, लेकिन जब एक बार पढ़े रहेंगे तो आपको कन्फ्यूज़न बना रहेगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको इंग्लिश पढ़ना है, जीएस पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है और मैथ्स पढ़ना है, तो आप क्या क्या याद करेंगे। लेकिन जब रिवीजन होगा ना, तो रिवीजन जो होता है उससे प्रैक्टिस से आपको हमेशा के लिए याद हो जाता है, और ऑटोमेटिक आप क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ से आप तुरंत देखते ही आंसर दे देंगे। तो ये सारी चीज़ें होती हैं पढ़ाई करने का तरीका। और दोस्तों इसके साथ ही यदि आप आज से शुरू करते हैं तो सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी आप काम करते हैं तो उसके लिए आप 21 डेज़ मतलब 21 दिन लगातार कीजिए, क्योंकि 21 दिन से एक भी दिन कम करते हैं तो आपको रूटीन फॉलो नहीं होगा और आप फिर फेलियर की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन ये चीज़ आप 21 दिन करते हैं तो ये आपकी आदत में बैठ जाती है और उसके बाद आपको कहना नहीं पड़ता है। जैसे आप बहुत सारी चीज़ें अनुभव करते होंगे, मान लीजिए स्टार्टिंग में आप बाइक चलाते होंगे तो बाइक चलाते समय आप क्लच पे, गियर पे, ब्रेक पे, सारी चीज़ों पे फोकस करते हैं दिमाग को। लेकिन आप चलाते चलाते बहुत सा, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है तो आप देखते हैं कि आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना पड़ता है। आप किसी से बात भी करते रहेंगे कॉल पे ना, तो भी अचानक कुछ सामने आता है तो ऑटोमेटिक माइंड जो है काम करता है, ब्रेक लग जाता है, गियर लग जाता है, चाहे जो भी। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, वो माइंड बहुत तेज़ कैच करता है। इसलिए ये जो 21 दिन बनाया गया है, ये रूटीन बेस पे बनाया गया है कि आपका दिमाग जो है उस चीज़ को फीड कर लेगा और सारी आपका जो भी कोर्स होगा वो बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। और आपको सबसे बड़ी बात ये है ना कि आपको बिना पढ़े रह ही नहीं पाएंगे। वो चीज़ उस टाइम पे आपको करना पड़ेगा ही खुद ही, नहीं तो आपको ऐसा लग रहा लगेगा कि कुछ खोया जा रहा हूँ और कुछ मेरा मतलब नुकसान हो रहा है, टाइम लॉस हो रहा है, मुझे इस चीज़ पे ध्यान नहीं देना चाहिए। जैसे आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, मोबाइल चलाते हैं, तो आप आधे घंटे के लिए खोलेंगे ना तो आप एक घंटे डेढ़ घंटे चला लेंगे तो आपको बहुत ख़राब महसूस होगा कि अरे यार आज पढ़ाई नहीं किया। लेकिन जो मेन चीज़ है, आपका मेन पढ़ाई है, आप मेन चीज़ जो पढ़ाई है उसको करेंगे तो आपको ऐसी फीलिंग नहीं आएंगी और आपको अच्छा महसूस होगा और फ्रेश महसूस करेंगे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हुई पढ़ाई से रिलेटेड, पढ़ाई करने का तरीके और क्या-क्या चीज़ें इसमें ध्यान देनी चाहिए। इस वीडियो में मैंने बताने की पूरी कोशिश की और इसी टॉपिक पे मैं एक और वीडियो लेकर आता हूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय दोस्तों, जल्द मिलेंगे। और दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, हम ऐसे ही रिलेटेड वीडियो एजुकेशन से डालते रहते हैं। Thank you दोस्तों।